Hello everyone, competitive exam में आपका एक बार फिर स्वागत है। आज इस वीडियो में हम JOA IT 817 में जो है पिछले कल आपको सेकंड Waiting List देखने को मिल चुकी है, जिसमें कि 11 कैंडिडेट को जो है अपॉइंटमेंट के लिए जो है जिनका नाम रेकमेंड किया गया है। उसके बाद आप देख सकते हैं कि अब आपकी एक हफ्ते बाद लगभग आपके 8 से 10 दिनों के अंदर अंदर आपको जो है तीसरी Waiting List देखने को मिल सकती है। और ये जो है JOA IT 817 की सबसे बड़ी Waiting List होने वाली है, जिसमें लगभग 100 प्लस जो है आपको वेटिंग देखने को मिलेगी। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आरटीआई का जो है एक रिप्लाई आया है, जिसमें हायर एजुकेशन में जो है कितने कैंडिडेट के द्वारा जो है ज्वाइन नहीं किया गया है कैटेगरी वाइज आप देख सकते हैं। यहाँ पर रिगार्डिंग रिकमेंडेशन फॉर अपॉइंटमेंट जो है JOA IT 817 में जिनका रिकमेंडेशन हुआ था, उसमें से कितने कैंडिडेट ने जो है आपके हायर एजुकेशन में ज्वाइन नहीं किया है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ इन्होंने लेटर में कहा भी है कि 386 कैंडिडेट की इन्हें रिकमेंडेशन मिली थी। तो उसमें से आप देख, देख सकते हैं कि 63 candidate not join their duty in the department in annexure annexure A, therefore 63 candidate from waiting panel to the post of junior office assistant IT are required in education department. दो आप देख सकते हैं कि इन, इनके द्वारा जो है कहा गया है कि 63 कैंडिडेट ने जो है ज्वाइन नहीं किया है, इसकी जगह जो है वेटिंग पैनल से नेक्स्ट 63 कैंडिडेट को सिलेक्टेड किया जाए। तो आप देख सकते हैं कि कैटेगरी वाइज आपकी कितनी कितनी वैकेंसीज जो है आपको देखने को मिल जाएगी। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि जनरल की लगभग हायर एजुकेशन में 18 Post पर जो है Waiting List आएगी और ईडब्ल्यूएस की 6 Post पर, और जनरल बीपीएल में एक, और जनरल वार्ड ऑफ एक्स सर्विसमैन की एक, और एससी यूआर की 12, और एससी बीपीएल की 2, और एसटी यूआर की 3, एसटी बीपीएल की भी 1, और ओबीसी यूआर की 16, और ओबीसी बीपीएल की 2, और OBC ward ward of ex serviceman की 1। तो टोटल जो आप देख सकते हैं यहाँ पर 63 पोस्टों पर आपकी Waiting List हायर एजुकेशन में आएगी। ये आपको लगभग 6 से 7 या 8 दिन में देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा जो है जो है आपको इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड में भी काफ़ी वेटिंग देखने को मिलेगी। लगभग 40 प्लस पोस्टें जो है आपको एचपी स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड में जहां से वेटिंग आपको दिख जाएगी। उसके अलावा और भी कई ऐसे डिपार्टमेंट हैं जहां पर लगभग 2, 4 या 5-5 पोस्टें वेटिंग से फिल होगी। तो 100 प्लस आपकी वेटिंग आने वाली है। थर्ड Waiting List आपकी सबसे बड़ी Waiting List रहेगी। तो ये आप देख सकते हैं कि ऑफिशियली आरटीआई का रिप्लाई जो है जो डायरेक्टर एलिमेंट्री एजुकेशन की ओर से जारी किया गया है hprca को। ये लेटर जो है hprca को मिल चुका होगा, लेकिन अभी ये प्रिपेयर होगी तो लगभग आपको 7 से 8 दिनों के अंदर अंदर ये आपकी थर्ड Waiting List देखने को मिल जाएगी। और जिन भी कैंडिडेट का जो है लगभग जनरल में टॉप 120 या 120 30 के बीच में रैंक है, वो लगभग उनका सिलेक्शन हो ही जाएगा। और कैटेगरी में भी लगभग टॉप 50 के आसपास जितने भी कैंडिडेट हैं उनके भी सिलेक्शन के पूरे पूरे चांस हैं। तो ये जो है बड़ी अपडेट आपके लिए थी। फर्दर कोई अपडेट आती है तो भी आपके साथ यहाँ पर साझा की जाएगी। तो आप हमारे चैनल Competitive Exam के साथ बने रहिए इसी प्रकार की फ्यूचर अपडेट के लिए, और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए जहाँ पर हम आपको लेटेस्ट अपडेट दे देते हैं, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो आप अब जो है वेट कीजिए, बहुत जल्द आपको 3rd Waiting List भी देखने को मिल जाएगी। जो कैंडिडेट भी सिलेक्शन के बिल्कुल जिनका रैंक बिल्कुल कम है, यानी कि जो लगभग विद इन हंड्रेड है, उनका डेफिनेटली हो जाएगा। तो उनको अभी से ही हार्दिक शुभकामनाएँ। तो फर्दर कोई अपडेट आती है तो भी आपके साथ यहाँ पर साझा की जाएगी। तो आप जो है Competitive Exam के साथ बने रहिए। धन्यवाद।